अग्षों आज अग्षाट करें चैप्टर नमबर ची बिजनस एन्वाइमेंट चैप्टर हम स्टार्ट करें यह थर्ड क्लास है आज हमारी लेकिन यह टॉपिक है इसका पर्स टूप्लास से कोई लिंक नहीं आज बच्छों पढ़ेंगे डाइमेंशन सो बिजनस एन्वाइ के बारे में आप पढ़ेंगे और दूसरा नाम में होते हैं है एलशाइन के यह बएक बच्छों क्या-क्छा बिजनस एन्वाइंट Story कि क्या-क्या अलिमेंट वीजनवाइमेंट के आज और बारे में बात करेंगे ठीक है तो देखो बच्चो बिद्नस इंवाइमेंट के हमारे इस में फाइफ elements हैं लेकिन आगे graduation में पढ़ोगे तो बहुत सारे elements आपको मिलेंगी बिजनस एन्वार्मेंट में आपको फर्स क्लास में समझाए था क्या होता है कोई भी फोर्स कोई भी फैक्टर्स कोई भी फैक्टर्स जो हमारे कंट्रोल में नहीं है लेकिन हमारे बिजनस को इफेक्ट करें वह हमारी बिजनस एन्वार्मेंट की कोई भी फोर्स कोई भी फै सबसे पहला अभी हम इसे डिटेल में पढ़ेंगे अभी मैं सिप नाम को थोड़ा सा समझा रहा हूं सबसे पहला बढ़ाता है एकनॉमिक एन्वाइमेंट और यह टॉपिक के स्टेडी में आता है जहां रखना सबसे पहला बढ़ाता है बढ़ाएमेंट क्या होता है इसमेंशन होती है आपने में क्या पढ़ाएं आपके बागर में क्या पढ़ाएं इन्फलेशन रेट में चीज आ गया बढ़ाएं यह GDP में चीज़ आ गया क्या inflation के rate में चीज़ आ गया कि ये income में चीज़ आ गया country की तो ये जितनी भी चीज़े आप economics में पढ़ते हो अगर उन में कोई भी चीज़ आता है और उसकी वज़ा से मेरा business effect होता है वो business की कौन से environment होते है economic environment क्या नाम देते हैं उसका economic environment inflation, GDP, interest rate export, import foreign exchange ये सब economics में पढ़ते हैं इन में कोई भी चीज़ आता है तो बिजनस के लिए कौन से environment होते है बिजनस की economic environment होती है economic environment की क्या होती है वो dimension होती है यहां तक clear है second word second word आता है social environment second word बच्चों के आता है social environment है यह क्या होता है समझते है देखो बच्चों, social environment society में कोई चीज़ आ रहा है society में society के custom में चीज़ आ रहा है society के tradition में चीज़ आ रहा है society के चीज़ आ रहा है society के tradition में society उसकी बज़ा से लोग का बिजनस डिफेक्ट हो रहा है तो कौन से एंवार्मिट हो दो जिए जया तो बच्छे शौष्छल ऑangen्वार्मिंट क्या होती है जब सवसाइटी में सोसाइटी में सवसाइटी मिढ जाता है जैसे डॉटेम चूर्म में और गया है शेज में डाग Kubernetes या इनस में चीज आगया शोशल में एक एक्जामपल लेके चलता हूं आप लोगे साथ बच्चों एक होती है एक नॉमिक एन्वार्मेंट एक होती है जो भी एकनोमी में चीज आते हैं जैसे इंटरस्टेट इंफलेशन रेट जीडिपी इन में कोई भी चीज आ रहा है तो हमारी कौन से होगी एकनोमिक एन्वार्मेंट होगी सोसाइटी में चीज आ रहा है सोसाइटी के कस्टम में सोसाइटी के प्रेट्स टेडिशन में बिलीप में कोई भी चीज आ रहा है वह कौन से एन्वार्मेंट होगी शोचल एन्वार्मेंट ठीक है अब ही मैं इसका पूरा डिटेला करेंगा आज कम से चे करें क्योंकि आना के स्टड़ी में थर्ड टेक्नॉलजीक लेटेकनलोजीकल एन्वाइमेंट अब टेक्नॉलजीकल एन्वाइमेंट नाम से समझ आ तेक्नोलोजिकल आपने देखा होगा मैंने आज एक वीडियो शेयर किये एक घंटे के अंदर अगर आप उसके व्यूस देखो तो हंड़ेट प्लस होगा यूटुब के रीजन मैंने उसमें टेक्नोलोजी को चेंज किया उसमें कुछ इनोवेशन की कुछ बहुत सारी उसमें एजस्मेंट की और उसके बाद वो अप्लोड की कौन सामेंट होगी मेरे टेक्नीक में जाए है इनोवेशन में चाहिए वो टेक्नोलोजीकल होती है जैसे पहले क्या होता था आज की रेट में हम ओनलाइन बुकिंग कर सकते हैं आज हम घर बैटे-बैटे ओनलाइन रेस्ट टेक्नोलोजी में चींज आ रहा है उसकी विद्नस एफेक्ट हो रहा है कौन से एंवार्मेंट होगी टेक्नोलोजीकल नेक्स पॉइंट नेक्स पॉइंट बच्छों क्या एक आता है पॉलिटिकल एनवार्म अभी एक चीज़ लीट करवाऊंगा वेट करना जितने इन डुआने में ऊती है फॉलिटिकल और लीगन देख वच्छों फॉलिटिकल लीगन एनवार्मेंट क्या होती है जब कोई गॉवह्मेंट आती है उसका एटिक्वन तो वह उती फॉलिटिकल एक जब हम बात करने कि पॉलिडिकल स्टेविलिटी हमें पता है यह सरकार जोड़ी के साथ आया पहले से ज़्यादा सीट लेके आया तो उसकी वज़ासे शेयर मार्किट इंडिया की दो हजार पॉइंट्स कर गई थी यानि इंडिया के मान के चलो उस टाइम पे पच्छे से तीस लाग करोड रुपे शेयर मार्किट में रस्ट हो गया तो वह हमारे बिद्नेस के लिए कौन से अन्वार्मेंट होगई पॉलिटिकल की वज़ा से यह गौवर्मेंट का एटिट्यूट कहसे तूवर्स बिद्नेस पिछले साल जब प्रोविड हुआ था शेयर मार्किट बहुत गिर गई थी दो तीन महीने लगने की वज़ा से लेकिन इस साल आपको बता है कोविड हुआ एक मन्त के लिए लोग डाउन लगा पूरे इंडिया में यह में में लेकिन शेयर मार्किट अगर आप देखो कोई कोई जादा डिक्रीज जादा इंक्रीज कुछ भी नहीं हुआ स्केवल चली है क्यों क्योंकि पिछले साल लोगों ने देखा इखार ने दाउन ही ती और 29 कोई कीMax ञिए इसके लिए से लीक हमपल लेकर चलता हूँ लीकल का डिल्ली से सीड हो लोगी डिल्ली किसने बोला था कोट का और आया था अब तीन साल के लिए लगा दिया गया है तो लोगों को रहात मिली उनके लिए लीगल अब हम एक एक पॉइंट को जड़ा धंग से समझते हैं बच्चों पूर पर और जो मैं आप आपको पढ़वा रहा हूं यह नोट्स भी आपके देखना कैसे हम इसे पढ़ेंगे के स्ट इन चोट मतले ना विल्कुल एंसे लेंग्वेज हैं अब है अब आप है को अब को तो देखो बच्चों सबसे पहले मैं बात कर लों किसकी इकनोमिक एंवांटी अब अभी हम किसी के भी कंपोनेंट्स नहीं पढ़ेंगे सिर्फ आपको सबसे पहले एकनोमिक एन्वार्मेंट में ने बता था एकनोमिक में जो भी हम चीजे पढ़ते हैं उसमें अगर कोई चीज आता है और उसकी वज़े से मेरा बिजनस एपक्ट होता है तो मेरे बिजनस की लोगों कोन से एक्जामपल दीये हुए एकनोमिक एन्वार्मेंट रेफर्स नाइज इंट्रेशन रेट चीज इंडिस पॉजबल इंकम ओफ पीपल फेप्ट कैंगे इंपेक्ट अन बिजनस इंटरफैसे कौन से इन्वार्मेंट होगा ही मारी इकनॉमिक यह सब चीज़ि मेरा बिजनस एक्ट होता है वो मेरे लिए कुछ से इंटरपाइस को क्या होगा क्यों कि उसके लिए रोमेटिर की कोस्ट बढ़ जाएगी मचीन की कोस्ट पढ़ जाएगी ज्यादा वेजिसें सेलरी करनी पड़ेगी तो इन सब की वज़े से अगर कोई भी एक्ट हाता है वह एकनोमिक एंवारिमेंट होचा है अगर हम इसके कंपोनेंट की भी बात करें तो कंपोनेंट में कुछ नेया नहीं लिखा जो मैंने आपको चीज बताएगा कंट्री की जीडीपी की ग्रोथ में चीज़ आया पर कैप्टर इंकम की चीज़ ज सेस्टेइस में चीज़ आ रहा है मनी सब्लाइब पढ़े क्रिया प्रमशन इंवारिमेंट का मैंने आपे साथ जांपल लिया था सोसाईटी में घृटी में लिए में दिस्टाइब आता हूँ जैसे इस और लोग बहुत अवोइड कर रहे हैं बाहर की चीज़ नहीं मंगवारे जारा जो भी चीज बाहर से विल्कुल क्या करते हैं सेलेज करते हैं फिर यूज करते हैं तो देखो जिसकी वजह से आज देखो रेस्ट्रेंट हो लोगी जो सेल है पहले वह ओनलेंग जादा बीज़ सेते हैं वह क्या हो गया और कम होता जा रहा है क्यों कुछ सी एन्वार्मेंट बन गए बिजनस के लिए शोशल इन्वार्ट तो इसे में एक एक्जामपल समझार हो या इंसी आटी की लाइन है वह कुछ हमें अपार चीटी एंट च्विजनस को कुछ हमें तैंट को जैसे यहां इस आज की रिएंट में लोग देख रही है अप्नी फोक्तारें इस पें सब्सक्षा डिमांड ओर द्रीं जारी है वह कर दका रिंडा ने बंड़्ता रिए कि करी दैट सौफ दुट अ की लेकिन आम टोबेको लिकर बिद्न इनकी डिमांड थोड़ी कम हुई अगर आप देखो ठीक है सेकल्स की डिमांड सेकल्स की डिमांड पिछले साल कि नी हुई क्यों लोगों को आ गया आप अपनी इम्मूनिटी स्ट्रॉंग करो इम्मूनिटी स्टॉंग करने के लिए बहुत शोग चड़ा था यह बिजनस की कौन से इन्माइमेंटी तो कंपोनेंट्स क्या होते हैं एक्सपेक्टेंसी एक्सपेक्टेशन फॉम्ड वर्कपोस्ट यह सब वोमें वर्कपोस्ट में कितना प्रेंग बहुत पॉपॉपॉलेशन से यह जो चीजे हैं यह सोसाइटी से बिजन पर फॉक इसा नहीं होता था रिख तो लिए को उनसे इन्वार्मेंट का मतलब क्या होता है पॉल्टिकल कंडिशन कैसी कंट्री जैसे पॉल्टिकल स्टेबिलिटी अगर को पॉल्टिकल स्टेबिलिटी होती है तो इससे एक उसके ़ोगों में और मैजोर्टि से में बनती है तो ही लोग करेंगे हमारी कंट्री में होई वी बंदा कंडिशन के साथ इसलिए इसन इसलिए नहीं है आगर यह किसी सपोर्ट के साथ आई होती है जैसे शिप सेना के साथ आए लिए अगर और पार्टी के सपोर्ट में जिस तरह से अनला मचा था तो वह पॉल्टिकल इंस्टेबिलिटी होती तो लेकिन यह फुल मैजोर्टी के साथ है जिसकी वज़से लोग इंडिया में पैसा इंडिया में जो यहां पर पॉलिटिकल स्टेबिलिटी है इतनी जल्दी यह नहीं खतम होगी तो यह सबसे में फैक्टर होता है जो बिद्नस को क्या करता है इंप्रूफ करता है देखो बच्चो अब इसके एक्जामपल्स क्या हैं कॉन्स्यूशन आप दा कंट्री कॉन्स जाए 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 जैसे यूप्टी में बहुत आई इंवेस्पेंट डॉमिनेट आइडिलोजी सेंड वैलियू अब देखो आप दिल्ली का हाल देखा होगा दिल्ली में कितना हल ना मचा सेंट्र हमें यह नहीं देघी हमें एक्सिजन नहीं तो यह जो डिस्क्यूट्स हो तो वहां पर इंवेस्पेंट नहीं आ रही सब चीजह पॉलिटिकल आइडिलोजी क्या है टेक्टिस के रूलिंग पाटी की नेचर कैसा है उस पॉलिटिकल पसेनलटी जैसे लोग कहते है कि मोदी की परस्निलटी अगलग है वह पूरे वर्ड़ में लीडर कहते हैं तो वह नेचर है तो यह सब चीज़ है पॉलिटिगल में यह देखते हैं कि जो इलेक्टिड ग्रॉमिंट इसका एकिटिडूड कैसा नदोनन हुआ था तो लगा था उपूर्ट इफेक्ट और इपक्ट नॉर्मल सिट्वेशन को चलने दिया जैसे चल दिया अब हम बात करते हैं लीगल देखो मैंने तुम्हें बार बहुत हो पॉलिटिकल लीगल में धियां रखना ना नीगल एन्वार्मेंट क्या होती है लीगल एन्वार्मेंट का मतलब क्या होता है वेरियस लेजिस्टेशन का लो पास कर दिया जैसे से आर्टिकल सी सेवेंट्य को हटा दिया जभ्यों कशमी से जुन कश्मीर से पिसको क्लिए कल्या ले लग्डाको से यूनिन टेरिडरी बना दिया तो यह जो किया है औरन्डेंट कोई पॉर्मेंट करें यह इसकी वज़ा से तुम्हें पॉय भी वहाँ पर बिजनस स्टार्ट कर सकता है तो कौन सी इन्वार्मेंट हुई उसकी विए से जो बिजनस चलोंगे वह लीगल हुई वहाँ एड्मिस्ट्रेटिव ओर्डर इशुर्बाय गौर्वर्मेंट इतोर्ती जैसे दिल्ली गौर्वर्मेंट ने ओर्डर पास कर दिया एक किसी कमीशन या एजनसी ने सेंट्रल स्टेट ने कुछ पास कर दिया जैसे उन्होंने कह दिया बिना मास कोई गूमेगा तो दो हजार रुपे का फाइन लगेगा लिगल एंवार्म को नहीं करते तो बिजनस लीगल प्रोब्रम में आ जाता है जैसे बिजनस करने के लिए क के बारे में बता होना चाहिए ठीक है इसके एक्जामपल देखो एक्जामपल क्या होता है कोई भी सिक्रेट की डबी लो यहां कोई भी तंबाकू खरीदो तो उसकी एड़टाइजमेंट के उपर लिखा होता है सिक्रेट स्मोटिंग इंजिरिस टू है बताओ वह अपने जो कर दो कि रांड्य को प्रोमों नहीं करते हैं किंवाल निखना पड़ता है क्यूंकि हमारे लोग बना हुआ है कि अग्र आप वह बैसा प्रडर दे रहे हो जिसके अंदर अंदर मिआ या अगर आप कम बागव कर रहे हो तो उसके ओपर यह निखा-ग कंपसरी होन अक्ठ सिक्टेट स्मोफिंगे इंजिरेस तू है अब आपने कभी शराफ की एड़ देखिए कोई शराफ की एड़ नहीं आती क्योंकि हमारे इंडिया में एड़्टाइश्मिंट ऑफ एलकोलिक विब्रेश पर वीड़िट है डूर्डशन पर किसी चैनल पर नहीं आती बीच में व आगा डूर्शन चलाते हैं कोई ऐसे चैनल तो उसमें एड़ आते थी वेवी फूड के लिए मदस मिल किसा बेस्ट के पहले बहुत एड़ आते थी क्यों क्योंकि लो बना हुआ था कि इस दिन में बारी एड़ देनी कंपल सरी है हर चैनल को टेक्नोलोजिकल मैंने बताया कोई भी साइन्टिफिक इंप्रोमेंट आती है इनोवेशन आ रही है और न्यू वेस्ट पता चाहिए गुड्सन सर्विसेश को प्रिद्यूस करने के तो हमारे लिए टेक्नोलोजिकल है जैसे ही एलाइन कंपनी साहिप इंटरनेट ठीक है जिसके तूँ अब लोग अपनी प्लाइट के टाइम एड़्जस कर सकते हैं औलें टिकेट बुक कर सकते हैं तो यह कौन सा बिजनस के लिए न्यू टेक्नोलोजी के थूप वह कस्टमर की रीच को बढ़ा सकते हैं यह तो यह पांच तरह की एन्वार्मेंट होती है के सटड़ी धंग से सीखना पहली के सट बताना चलू करूंगा कैसे अटेंड करने पांच के सटीडियों में हैं फरोंगा दूसरी आप कोड़ करोगी एक सब्सक्राइब कि अधिश्या कि अधिव कि अधियर कोशन की लास्ट लाइन पढ़ो सबसे पहले कोशन की कि फढ़ो लास्ट नाइन पढ़ो चल्ड़ी से पढ़ो सारे बच्चे क्योंगे टोड़ा और एक में आप देखो कोशन की लास में में लिखलन है इनने scissors ओढ Wow पी love to डाइमेंशन बताओ बुजनेस एंवाइमेंट की जो अब डोप फैरा में मुज़े कंसा का और इसमें क्या पूछ है उसके अपर बच्छों में जब करूंगा तो मेरे मांड में वही चलेगा कि विजनस एंवाइमेंट के क्या क्या होते हैं क्या क्या होते हैं कौन सा लग रहा है तो कोश्चन जब भी के इस टृड़ी का है कभी भी स्टार्टिंग से मत पढ़ना अग के माइंड में वही चले गए इस टॉपिक से यह वाला लग रहा है कि यह वाला अब हम स्टार्ट करते हैं स्टार्टिंग से माहिंजा एग्रों लिमिटेड स्टार्टिड अन्यू वेंचर पर डिस्ट्रिबिशन ऑप हाम्फुल और केमिकल प्री फर्टिलाइजर्स वेज जए लुट आशवाँ के यह वेजवाँ वेजवाँन वे वेज वेजवाँ ड्रेट अन्यू पर इस पर नाफूल यू बबाएंड अवेजवाग लेज़ए वेजवेजवाँ ब्सक्राइब ट्रि पर उई बेस्वाँड एंवाँ वेजवाँ ट्रिवाँ चीं सब्सक्राइब तो विच फार्मर्स वुड बी एबल तो प्रीट एन अबंडेंट एंड नास्टिंग हार्वेस्ट इडेंटिपाई एंड एक्स्प्लें दी टू डामेंशन बिद्नेस्ट में इन्वार्मेंट हाइलेटेड इन अब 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 फेस जल्दी से अगर मैं आप लोगों से पूछूं कौन सा पॉइंट लग रहा है मेरे को बताएं फट अफट अब जल्दी से हैंड इस करें अब देखो जी येस हश गुलाटी बरा रहे हैं हश बताएं सब और टेक्नोलोजिकल शोशल और टेक्नोलोजिकल शोशल कैसे पता चला मुस्कान सानी येस मुस्कान बताएं आप मुस्कान हरश ने बोला है कि शोशल और टेक्नोलोजिकल है टेक्नोलोजिकल तो सब की प्रेफरेंस कैसी एक प्रेफरेंस के बारे जानी प्रेफरेंस का मतलब के डिशन बिलीब्स परस्टम और प्रेफरेंस वहां बढ़ाता था उसके शुट चलिए समझ आया अब देखो आपने टॉपिक पढ़ा आपको के सब्सक्राइब फट फट समझ आगई होगी अब मैंने आंसर नहीं दिया आप सब्सक्राइब अगली के सड़ी आपके लिए यह जल्ली से पढ़ें और मेरे को आंसर दे पढ़ो जी क्या लिख्या है कोश्चन में पोर्टिंग दिन लाइन टॉंग दा अबब पैरा एक्स्प्रीन फोर डिमे यह एँपरेंट माय that Indian's Craft Heritage continues because if it is custom and traditions Crafts Indian's craft heritage continues because if it is customs and tradition receive now only in a country by翻zinaen Rajasthan, Gujarat and Assam but also exported to USA, Germany, UK and France. The volume of export and import give India an advantage in balance of payment, the much needed foreign exchange system. The Prime Minister desires that a handicraft industry should be expanded by linking it with technology. Focus should be on changing the manufacturing process, ensuring durability and adopting innovation. Jaldi से बताएं कौन कौन सी environment लग लिए एक बच्चा एक ही बताएं जादा ना बोले ताकि मैं सब बच्चों से पोछ पाऊं ठीक है और किस लाइन की वज़े से वो भी बताना? येस आकरिती आकरिती बताएं कौन सी environment आप बताएंगे और कौन सी लाइन के बीशिवे से इसमें हमें एक political environment शो हो रहा है आप प्राइम मिनिस्टर वाई लाइन से दाप्राम इंडिक्राफिट इंडस्ट्री बहुत अच्छा है अब एक ही बताओ ठीक है मैं सकी और से बूखता हूं बहुत अच्छा बिलकुर सही अंसर दिया मैंडम ने प्राइम मिनिस्ट वरी लेंसे कोंसी न्वार्मेंट लग रही है कोलिटी कॉलिटी क्लें अगला कोशन लक्षे यह यहां लक्षे बताया आप येस लक्षे बतायां जैसर अलशर टेखनोगी कर नोची कोंसी लाहिन से अच्छा निक्स पॉन बच्चे बता रहे हैं जैन साब बताएं अजब जैन इकनोमिकल दो वाल्यम उप एक्सपोर्ट निमपोर्ट और बीओ प्यूर्य नाइं से इकनोमिकल बहुत सही आंसर दिया यस और कोई बच्चा एक रहे है एक रहे है एक रहे है एक रहे है यह फोन बताएगा अजब अजब आप बताओ तो इंडिया वह मतलब सुशल इंवार्यमेंट से इंडिया स्क्राफ्ट से इंडिया इस कॉंटिनियूज इस स्क्राइब बहुत बढ़ी स्क्षाब दीशन बॉलिम उप एक्सपोर्ट इंपोर्ट की वज़ह से इंडिया के बीओ और बीओ निचेंग और इंच्चेंज आई कैसे हुआ प्राइम मिनिस्टर डिजाइड हैं डिगाफ इंडेस्टी शुट भी एक्सपेंड़ लिंग की इत्विद्धा टेक्नोजी और टेक्नोजीकल कैसे पर चला फोकस किया गया किस पे इनोवेशन पे यह सब यहां तक समझ आया बच्चो तो किस तरह से कोशन आते हैं अब मैं नेक्स कोशन पे चलता हूं पहले वन मार्कर पे देखो जी वन मार्कर पे पहले चलते हैं यह पड़ो जी कोशन नमबर थर्ड आर भी आई वाला कोशन जल्दी से रीट करो आर भी एवाला पड़ो क्या लिख है इंडिया इंडिया इंक्रीज दा कैश इजर वेशो बाई 0.25 बेसिस पॉंट तू ओवर कम दा इंप्रिशी चैंट सिंदा इक्नों इडेंटिफाइड इंशन अब इन्वार्मेंट हाइलेटे इन दा गिवन से यह बटाएं यह कौन सा पॉइंट लग रहा है इस यह अगरावाद बताएं सब यह पॉलिटिकल का अंसे हो गया भाई पॉलिटिकल कैसे अग्या गलत आंसर है यह का शिश आप बताएं का शिश सब्सक्राइब करने की बात हो रहा है और इंफ्लेशन के बारे में जब भी हम बात करते हैं इंट्रेश्ट इसकी होती है एकनोमिक ठीकल में तो हम का एक्टिटूट डेखते हैं तो वर्स बिजनस यानि पॉलिटिकल यानि जैसे उसमें लिगारा प्राइम मिनिस्टर डिजा चलो अगला कोश्ट एक अगले कोश्ट पर जाते हुए पड़ो जी पॉशन नमबर प्रिफ प्रिफ बन मार खरें पड़ो एक्स पेस्टूर लिमिटेड इस अग्रेवल एजनसी विच बूक्स एयर टिकेट ओन कमिशन बेसे सिट टेक्स टूर्स तो गैट टिकेट गैट इस था कौनेंच ब्स जा और गैट एस विस तो गैट खोनेट गैट टी सिटव और शेयर शीवाल प्रिफ टूर्स थैबर शिवाइंट प्रिफ एट या तौर्ट विच भीडिल्टंट विच विच टिकर भीडें आ अाफ एक्टॉ एग्टी टाविजिव ऑन टीजिव लक्षे जब भी बताएं सब सब्सक्राइब टेक्नोलोजिकल बहुत बड़ी आंसर क्योंकि किसमें चाहरे हैं टेक्नोलोजी में चाहरे हैं यहां तक लियर है अच्छा नेक्स वोश्चन देखो बच्चों पॉश्चन नमबर सिक्स पड़ो क्या लिखें नैशनल डिजिटल library of India ndl India is a pilot project initiated by the HRD ministry it works towards developing a framework of virtual repository of learning resources with a single window search facility it provides support to all academic level including researchers lifelong learners and different एक लाइब्रेरी बनाई उसमें क्या था सब कुछ लर्णिंग के जितने रिसोर्सिस हैं उन सब के लिए कोमन बना दिया जिसकी वज़ेसे जितने भी अकैडमिक लेबल सोसाइटी के जैसे रिसर्च लाइफ लोग लना डिस डिफ्रेंट एब लना सारे उस लाइब्रेजी को यूज कर सकते हैं बीना कुछ पैसे दिए इकनोमिक भी टेकनोलोजिकल सी शोशल डी बहुत वी और सी आपका टाइम स्टार्ट होता है अब देखते हैं कितने आंसर दे कि बिलकुल सही आंसर आपको पचास पैसे का इनाम मिलेगा वर टेटियम चेक कर लें आपको कर दिया गए अब हम बात करते हैं अगले कोशन पर जाते हैं थोड़ा सा लोग कोशन है हमारे लिए लेकिन इस लोग कोशन को जड़ा धंग से रेखना बच्छो पेपर में काफ देखिए केस प्रोब्रम नंबर बन केस्ट नंबर फॉर जल्दी से रीट करते हैं और बिदनस इन्वार्मेंट की डामेंशन के बारे में बात करते हैं कोशन यह रहा आप किसके लिटली मैनी कमप्पनीज है प्लैंड पोस सिगनिफिकेंट इन्वेस्मेंट इन इंकम इस राइजिंग पीफल है डवलपा टेस्ट पर बैक्टर क्वालिटी प्रड़क्ट इवन तो दे में हैव फो पेमोर अप्रेशन लेवल है इंक्रीज दा गोर्वर्मेंट अल्सों लिबराइज इकनोमिक पोलसी इन दिस रिगार्ड एंपर्मिंट इवन सेंट परे लीगल लीगल इन्वार्मिंट कौन से पदेदाएं लीगल है इस गलत लीगल नहीं क्यों फॉड़ी ना पास हुआ है यह को दिखा एक लिधा डिक जब गोर्मेंट कुछ अपना इस अपना अपना उपर रही है कोई गोर्मिंट लो पास नहीं हुआ लो पास होता ओडर आता जज्जमेंट तो बहुंजाता लीगर यहां तो गौर्मिन ने पॉल्सी को लिबराइस किया फ्रीडम दिए ठीक है तो यह बनेगा हमारा समत गोल बताएं सर सूशयल कोन से पॉइंट से कस्टमर इंकम इस राइजिंग गलत आंशर आपने दिया सर आपको एक भी नाम नहीं इकनॉमिक में इकनॉमिक में इनकम कहां पर आती है इकनॉमिक में तो है कोन से इन्वार्मिक में अ आधो अनसर का वां बात है क्षा गावजी बता आप वह वह पुंसा पॉइंट है मादव ये सर बताएं कौन सा पॉइंट बताएंगे आप इसके बाद एक लाइन पड़ो पीपल है डवलप पर टेस्पोर बैटर क्वाल्टी लोगों में डवलप कर लिया टेस्पोर बैटर क्वाल्टी यह बन गया शोचल अन्वार उनसा बन गया शोचल आंसर कैसे प्रेज लगी हो और कैसे लगी हो इस बठाना नेक्ट साथ में मिलते हैं तब तक के लिए बाइबाए अ